Friends, how are you? कैसे हुआ? ठीक हूँ मैं भे ठीक हूँ चलो We are going to learn subject math और topic 1 से 10 तक numbers numbers तो आपको पता ही है अभी मैंने 1 से 10 तक number बोले आपको तो इसके पहले मैंने 1 से 5 तक आपको पढ़ा है पढ़ा है ना? हाँ चलो, देखो फीट 1, 2, 3, 4, 5 आपने राइट किये हैं? होमवर्क भी किया हैं? ओके, गुड़ बच्चे हूँ आप 5 के बाद क्या आता है? क्या आता है? बताओ 6 लेकिन 6 निकलना मैंने आपको पढ़ा नहीं है इसलिए मैं आपको 6 कैसे निकलते हैं? वो पढ़ाने वाली हूँ चलो, देखो क्या है ये? क्या है? ये क्या है? 6 5 के बाद क्या है? 6 है के बाद? 6 ओके तो 6 है तो 6 बाद निकलना है आपको नहीं निकलना है आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए इसलिए मैं बाद निकल रही हूँ ओके? 1 2 3 4 5 6 कितने निकाल है मैं नहीं? 6 बाद चलो काउंट करो इसको 1 2 3 4 5 6 कितने है? 6 बाद कितने है? 6 बाद 6 का स्पेलिंग क्या है? Yes आप 6 6 आपको तो आता है ओके? 6 के बाद क्या आता है? बता हूँ 1 2 3 4 5 5 के बाद 6 6 के बाद इसी है बता हूँ 7 आते हैं? चलो निकालो फिर 7 देखो देखो 2 3 3 5 6 और 7 कितने है? चलो काउंट करो 1 1 2 2 3 4 5 6 7 कितने बॉला है? 7 बॉल 7 के बाद बताओ क्या आते हैं? 7 के बाद 6 7 उसके बाद क्या आते हैं? 8 आपको ते 8 निकालना आता ही है क्याँ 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 क्या हुई ये? क्या है ये? 8 दो सरकल निकालने के बाद 8 तयार हो गए आपकी चलो देखो क्या है ये? 8 6, 7 और 8 कितने हुई ये? 8 चलो 8 बॉल निकालो फिर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 कितने बॉल हुई ये? कितने बॉल हुई ये? 8 बॉल चलो count करो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 कितने हुई? 8 बॉल कितने हुई? 8 बॉल वेरी गूट 8 के बाद क्या आता है? बताओ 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 जोड से बोलो कितने आते हैं? 8 के बाद चलो अच्छा से गिनो 1, 2, 3, 4, 5 क्या ये? 5 5 के बाद 6, 7, 7 7 के बाद 8 8 के बाद बताओ जोड से बोलो 8 के बाद 9 9 क्या आते हैं? 9 चलो निकलो 9 ऐसे 9 निकलते हैं अच्छे से निकलो ऐसे circle करो उसके बाद standing लाइन दो उसके बाद sleeping लाइन दो एक क्या हुए? 9 हो गए आपके उसके बाद 9 है तो क्या करेंगे? 9 बॉल निकलेंगे 1 2 3 4 5 6 7 1 8 9 कितने बॉल निकलें मैंने? 9 बॉल निकलें देखा कितने? 9 बॉल है उसके बाद 9 के बाद 1 0 क्या आता है 1 0? 10 आता है न आपको? चलो बोलो 1 0 10 1 और 0 साथ में एक क्या हुआ? 1 0 10 1 निकलो बाद में सरकल निकलो 0 निकलो उसको क्या बोलते हैं? 1 0 10 आते हैं न? चलो लिखो उसके बाद चलो बॉल निकलो 10 आई इतने बाद में निकलेंगे? 10 बाद में निकलेंगे चलो निकलो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 0 10 इतने बाद हुए? 1 0 10 चलो काउंट करो 10 है के तो चलो 1 बोलो मेरे साँ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 0 10 1 0 10 क्या हुई यह? 1 से 1 से 10 तक आपके नमबर हुए हुए ना आपके नमबर? चलो मेरे साथ पढ़ो 1 से 10 तक नमबर 1 1 1 2 2 बोलो जोर से बोला 3 4 5 6 7 1 1 8 9 1 0 10 10 वे ना 1 0 10? आपको समझ में आया है? यह बोल आपने नहीं निकालें तो चलेगा क्यूंकि मैंने आपको समझने के लिए यह बोल निकाले हैं आपको 1 से 10 तक नमबर लिखने हैं मैट के कॉफी में आपको और दूसरे परिज में 1 से 10 तक आपको होमवर्क करना है उके? उसके बाद मैं आपको देखो क्या दिखाती हूँ? चलो यह कुन सा फ्लावर है रहे? कुन से नमबर का है? बताओ क्या यह? बताओ 6 आपको तो पता ही है अब भी मैंने पड़ाया है 6 काँ पर है? 6 6 6 बल्स भी निकाले है 6 भी निकाले कुन सा नमबर है फ्री? 6 कुन से कलर का है? Brown कलर का कुन से कलर का है? Brown कलर और red color से लिखे है तो क्या है फिर ये? 6, बोलो जोर से 6 6 के बाद 6 के बाद क्या आता है? बोलो क्या है? 7 क्या है? 7 कौन से color का है? pink color का आपको तो color पसंद है न? अपा इचनना भी आता है आपको ओके? तो बोलो जोर से 7 7 के बाद 7 के बाद क्या है? चलो देखो अच्छे से चलो अच्छे से देखो क्या है ये? क्या है? 8 कौन से color का है? flower कौन से color का है? देखो मैंने flower बनाया है देखो कुण से कलर का औरेंज कलर का क्या होता है रहे औरेंज होते है ना हाँ संत्रा हाँ यह ओई कलर का है और 8 मैंने रेड कलर से निकाला है चलो बोलो जोर से 8 उसके बाद उसके बाद क्या है नाइन उसके बाद क्या है यह नाइन आपको पैचन आते है ना देखो मैंने नाइन का पर लिखे है क्या है यह नाइन लिखे ना नाइन बोल बे निकाले है आपको समझने के लिए और नाइन भी निकाले है चलो फिर यह पैचनो क्या है यह नाइन कुण स ग्रीन कलर का फ्लावर है ये कुछ फ्लावर का है? ग्रीन कलर का और 9 भी ग्रीन कलर से लिखे है चलो बोलो फिर 9 उसके बाद 1 ये क्या है? क्या है ये? 1 और ये उसके साथ देखो उसके साथ क्या है? 0 कितने हुए है? 1-0 देखो मैंने आप भी पढ़ा है आपको 1 और उसके साथ 0 और बॉल भी निकले है 10 कितने निकले है? 10 बॉल तो फिर ये क्या हुआ? 1-0 1-0 क्या हुआ? 10 आया समझ में? हाँ, चलो देखो, अच्छे से देखो और चलो बोलो जोर से 1-0 10 उसके बाद चलो एक बार मेरे साथ बोलो 1 से 10 तक 1 2 3 4 बोलो 5 बोलो 5 उसके बाद 6 7 8 9 और 1-0 10 1-0 10 बच्चों, आपको कितने हैं? 2 हैंड है 2 हैंड को उंगलिया कितनी हैं आपके? Fingers कितने हैं? 10 Fingers हैं चलो गिनो 1 2 3 4 5 उसके बाद 6 7 8 9 और 1-0 10 1-0 10 आपको समझ में आए? 10 कैसे लिखते हैं तो? और कैसे पढ़ना है तो? चलो फिर 1-10 तक आपके Math के Book में लिखना है और Homework के लिए भी लिखना है और पूरा Learn भी करना है ओके? Thank you